हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं अपने केस रिपोर्ट सीरीज में तीसरा केस लेके आया हूँ, जिसमें एक केस का डिटेल में डिस्कशन करेंगे और फिर उससे रिलेटेड कौन-कौन सी समस्याएँ हैं उसको आप किस तरह से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, इस बात की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे।
तो ये जो केस है मुझे प्रेजेंट किया गया, जिसमें कि हिस्ट्री ये है कि गाय बहुत बेचैन रहती है और अटैक कर रही है और इंटरमिटेंट ये बेलोइंग कर रही है, चिल्ला रही है। तो इसको rabies के लिए सस्पेक्ट किया गया है और हमने rabies के लिए सस्पेक्ट किया है।
तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि rabies को आप बाकी के जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होते हैं, यानी कि ब्रेन में होने वाली बीमारियों से किस तरह से डिफ्रेंशिएट करेंगे और क्या-क्या आप पेकुलियर कैटल में देखेंगे। इससे, इस केस रिपोर्ट का डिस्कशन से आप समझ पाएंगे कि जो दूसरी बीमारियां हैं, क्योंकि होता क्या है कि फील्ड में या तो आपको rabies की नॉलेज नहीं है तो वैसी बीमारियों का भी लोग या तो डर के छोड़ देते हैं जो ट्रीटेबल हैं कि उसको rabies है, या आपको सही ज्ञान नहीं है तो आप अपने आप को एक्सपोज करते हैं और आपको rabies होने की संभावना होती है। तो rabies के बारे में बिल्कुल समझ लेना आवश्यक है और इन केस रिपोर्ट से आपको पता चल पाएगा कि जो दूसरी बीमारियों से आपको कैसे डिफ्रेंशिएट करना है। तो यहाँ जितने भी केस हैं वो rabies के लिए सस्पेक्टेड हैं और उनको मैं आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखते हैं इस गाय को, जिसकी हिस्ट्री ये है कि ये बेचैन सी रहती है और इसका जो आवाज़ है वो बार-बार रेंकती है, चिल्लाती है। तो बार-बार अगर एनिमल चिल्लाता है तो आपको यही लगता है या तो वो हीट में होगी या उसको rabies होगा, न्यूरोलॉजिकल डिस्टर्बेंस है। तो यहाँ आप ध्यान से अगर देखेंगे तो आपको पता चल पाएगा कि इसको मैं क्यों rabies के लिए सस्पेक्ट कर पा रहा हूँ।
यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो गाय है बिल्कुल बेचैन है और एक चीज़ आप ध्यान दीजिए कि इसके चेहरे के ऊपर जो एक्साइटमेंट है, आप देख सकते हैं इसके कान जो हैं काफ़ी खड़े हैं और पूंछ को भी बार-बार हिला रही है और साथ में फ्रोदिंग हो रही है माउथ पे। तो ये अलर्टनेस जो है ये अपने आप में वियर्ड बिहेवियर है और सिर्फ अगर एनिमल अलर्ट होता है तो आप सस्पेक्ट कर सकते हैं तो कि या तो इसे rabies है या Ketosis है या hypomagnesemia है। तो इन चीज़ों को आप सस्पेक्ट कर सकते हैं। चौथी एक चीज़ लेड पॉइजनिंग के लिए सस्पेक्ट की जाती है, लेकिन यहाँ आप देख सकते हैं कि ये गाय अलर्टनेस के साथ साथ एक चीज़ और कर रही है, वो चिल्ला रही है। और जब चिल्ला रही है तो आप ध्यान दीजिए कि जो वो चिल्लाती है तो ज़ोर लगाती है और उसका आवाज़ जो है वो बदला हुआ है।
चिल्लाने का जो तरीका है उसमें भी अंतर है, क्योंकि जब सांस छोड़ती है तब भी चिल्लाती है और सांस खींचती है तब भी चिल्लाती है, जबकि ऐसा एनिमल में होता नहीं है। जो रैबिड एनिमल होगा वही लगातार बेलो करेगा, आवाज़ निकालेगा, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों के टाइम पे। एक चीज़ और ध्यान दीजिए, इसके चेहरे के मुंह पे जो इसकी लार है वो लगी हुई है, तो लार अगर ड्रॉपिंग हो रहा है या ड्रूलिंग हो रहा है, सलाइवा आ रहा है, तो ये भी एक अपने आप में इंडिकेशन है कि इसमें rabies हो सकता है। साथ ही साथ आप अगर इसको फर्दर ऑफर कंफर्म करना चाहते हैं तो आपको विशेष ध्यान देना चाहिए कि जब भी आप rabies के लिए सस्पेक्ट करते हैं, एनिमल कभी भी स्वालो नहीं कर पाता है। तो अगर एनिमल पानी नहीं पी पा रहा है या कुछ निगल नहीं पा रहा है तो ऑनर को लगता है कि उसके मुंह के अंदर कुछ फंसा है और वेटनरियन भी गलती कर बैठते हैं और उसके मुंह में हाथ डाल देते हैं और फिर उसके कंसिक्वेंसेस उनको हो सकते हैं। तो जब भी आपको चोकिंग लगे तो एक बार rabies ज़रूर कंफर्म करें, क्योंकि अगर एनिमल एंजाइटी में है, अलर्ट है और साथ ही साथ वो निगल नहीं पा रहा है तो ये अपने आप में इंडिकेट कर रहा है कि उसको rabies होगा, दूसरी नर्वस प्रॉब्लम नहीं है। इसमें एक और चीज़ ध्यान देने वाली होती है कि आप पानी ऑफ़र करके देख सकते हैं, उसे प्यास लगा रहेगा लेकिन वो पी नहीं पाएगी, उसको पीना चाहेगी लेकिन वो पी नहीं पाएगी क्योंकि उसका स्वालोइंग रिफ्लेक्स नहीं होता है। इस चीज़ को आप अगर Listeriosis से या फेशियल पैरालिसिस से डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं तो उसमें भी ड्रोलिंग होगा, क्योंकि उसमें लिप का पैरालिसिस हो जाता है और सलाइवा गिरते रहता है, साथ ही साथ चेहरे का पैरालिसिस रहता है और वो पानी पीना चाहती है लेकिन पी नहीं पाती है। लेकिन Listeriosis में और rabies में इंटायरली डिफरेंट थिंग है। लिस्टेरिया में आपको फेशियल पैरालिसिस मिलेगा, उसकी आंखें पैरालाइज रहती हैं, उसका कान एक साइड से पैरालाइज रहता है या वो सर्कल करती है। Rabies में कभी भी एनिमल सर्कल नहीं करता है। और Listeriosis में एक चीज़ और, एंजाइटी नहीं होती है, एनिमल जो होता है फ्यूरियस नहीं होता है, बेचैन नहीं होता है, एक साइड को गर्दन को टिल्ट करके वो रोटेट कर सकता है या ऑफिस तो टोनस हो सकता है। तो उस चीज़ को आप यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और एक और चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि जब rabies रहता है तो जनरली जो कैटल में जो सिम्टम्स आते हैं वो हमेशा ही पीछे से उसको लकवा मारना शुरू हो जाता है या पार्शियल पैरालिसिस होती है, तो पीछे के पैरों में उसके नकलिंग होने लगेगा या टेल की जो पोजीशनिंग है वो अलग हो जाती है, साइड को रखता है या अपने रेक्टम को बार बार जोर लगाता है, प्रोपेल करता है, टिनेस्मस होता है। तो ये सारे साइन अपने आप में इंडिकेट करते हैं कि एनिमल में rabies है। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि यहाँ जो है वो हाइपर सलाइवेशन नहीं होता है, सलाइवा वो निगल नहीं पाती है, इसलिए बार बार सलाइवा गिरता है। तो एक से तीन दिन तक जो एक्साइटमेंट वाला फेज होता है जिसे प्रोडर्मल फेज कहते हैं, उस स्टेज में ज़रूरी नहीं है कि जो चोकिंग हो जाए और सलाइवेशन हो।
तो एक से तीन दिन में अगर वो बियर्ड बिहेवियर कर रही है और इंटरमिटेंट बेलोइंग कर रही है तो आपको एक दिमाग में बना लेना चाहिए कि इसको rabies हो सकता है। एक चीज़ और आपको डिफरेंशियल अगर आप क्लोज एग्जामिनेशन करेंगे तो इनकी जो आई होती है वो स्टारी होती है, एकदम आँख को फाड़ के देख रही होती है ऐसे लगता है, और कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट होगा उस पर अटैक करती है। तो आँखों में आप देखेंगे तो ब्लाइंडनेस नहीं होता है, लेकिन जो प्यूपिल होती है वो बिल्कुल ही डायलेटेड होती है और आप उस पर टॉर्च से लाइट भी डालेंगे तो वो सिकुड़ती नहीं है, क्योंकि उसकी थोड़ी सी पैरालिसिस हो जाती है, तो स्टेरी आई इसको कहते हैं और ग्लेजी आई जिसे आप कहते हैं वैसा हो जाता है। लेकिन दूसरी न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स हैं जैसे कि आप सेरेब्रल नेक्रोसिस है जिसमें PEM होता है, पोलियो एन्सेफेलोमलेशिया होता है, वहाँ पे आप देखेंगे तो आ, आ, जो ब्लाइंडनेस तो रहता है, उसमें भी सलाइवेशन हो सकता है, लेकिन वहाँ पे पीएलआर मेंटेन रहता है, यानी कि सेंट्रल ब्लाइंडनेस जब आप डिटेक्ट करेंगे, यानी कि आप अपने हाथ को उसके आँख के पास ले जाएंगे तो मैनिक रिफ्लेक्स नहीं रहेगा, वो आँख पुतलियों को ब्लिंक नहीं करेगी। लेकिन जब आप टॉर्च उसमें डालेंगे, उसकी आँख पे टॉर्च से लाइट डालेंगे तो उसकी पीपल जो है वो कंस्ट्रिक्ट होती है। इस तरह के ब्लाइंडनेस को सेंट्रल ब्लाइंडनेस कहते हैं। तो सेंट्रल ब्लाइंडनेस जो है वो हमेशा सेरेब्रल नेक्रोसिस में या ऐसी चीज़ें जो ब्रेन की नेक्रोसिस करती हैं उनमें होता है। ये चीज़ आपको rabies में नहीं मिलेगा। तो अगर आपको पोस्टीरियर पैरालिसिस मिल रहा है, सलाइवेशन मिल रहा है या एनिमल जो है एग्रेसिव बिहेव कर रहा है, तो आपको rabies के लिए सस्पेक्ट करना चाहिए। एक चीज़ लोगों को लगता है कि rabies में टेम्परेचर नहीं बढ़ा रहता है, जबकि ऐसा नहीं है, हर केस में ऐसा नहीं होता है। एक्साइटमेंट के चलते, न्यूरोलॉजिकल इन्फ्लामेशन के चलते उसका बॉडी टेम्परेचर थोड़ा सा 103 104 तक रह सकता है। तो टेम्परेचर सिर्फ बढ़ा है इसलिए ये ना समझे कि दूसरा ही इन्फेक्शियस एजेंट है, उसमें rabies हो सकता है। बेलोइंग वाला जो साइन है ये टिपिकल है। कभी कभी आपको साउंडलेस ब्लोइंग भी देखने को मिलेगा जिसमें सिर्फ यावनिंग करती है, एनिमल जो है जमाई लेता है, आवाज़ नहीं आता है और लड़खड़ा के चलता है। तो इस तरह के भी साइन मिले और सलाइवेट कर रहा है या सलाइवा ड्रूल कर रहा है तो आपको rabies के लिए सस्पेक्ट करना चाहिए। छोटे बच्चों में कभी कभी क्या होता है, जो calf होते हैं उनमें एब्डोमिनल पेन भी होता है, तो एकाएक वो बेलो करने लगते हैं और फिर नॉर्मल हो जाते हैं। तो एकाएक अगर पेट में दर्द हो या वॉर्म्स रहते हैं या किसी भी तरह से उनके पेट में दर्द होता है तो वो इस तरह के सिम्टम दे सकते हैं। जनरली बड़े जो जानवर होते हैं वो पेन को रिलीव कर लेते हैं और वो साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं, लेकिन छोटे जो बच्चे होते हैं वो पेन के चलते भी बेलोइंग करते हैं, ब्लीडिंग करते हैं।
कभी कभी कुछ एनिमल में आपने देखा होगा कि ए, कोई एनिमल जो है वो हेड प्रेसिंग कर रहा है या हेड पुशिंग करते हैं किसी पेड़ के अंदर या कॉर्नर के अंदर, तो ये इंडिकेट करता है कि उसके ब्रेन में एडिमा है और लोगों को लगता है कि rabies है। जबकि अगर हेड बटिंग कर रहे हैं किसी न किसी ऑब्जेक्ट के अगेंस्ट में तो वो सिर्फ और सिर्फ ब्रेन एडिमा के चलते है। और जनरली rabies के केसेस में इंसेफेलाइटिस होती है, यहाँ पे मेनिंजेस का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। तो रेयर केस में भी कहीं भी रिपोर्ट नहीं है कि इसमें हेड बटिंग या हेड प्रेसिंग होती है। डेफिनेटली वो आपको हेड टॉसिंग करती है, यानी कि अपने सर को बार बार हिलाती है। ये rabies का सिम्टम्स हो सकता है। और जो मूविंग ऑब्जेक्ट हैं उन पे अटैक करती है या कॉर्नर में जाके अपने आप को हाइड करके रखती है, क्योंकि इसमें फोटोफोबिया होता है और एनिमल को धूप पसंद नहीं होता क्योंकि उसकी पीपल जो है फुली डायलेटेड होती है, तो अकेले अंधेरे में रहना पसंद करता है और एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करता है, जैसे आवाज़ हुआ या कोई भी साउंड हुआ या हाइपर एस्थेटिक रहता है। तो ये ए, ए, कभी भी आप कंफ्यूज ना हो कि हेड प्रेसिंग कर रहा है। हेड प्रेसिंग आपको पोलियोएन्सेफेलोमलेशिया में मिल सकता है, वहाँ पे जनरली हेड प्रेसिंग कम होता है, बट वहाँ पे ओपिस्थोटोनस का केस आता है। लेकिन हेड प्रेसिंग का जो कॉमन प्रॉब्लम है ये ट्रिपेनोजोमियासिस में मिलता है। और हेड प्रेसिंग आपको एक और कंडीशन है जहाँ पे Ketosis हो या प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया हो, वहाँ पे भी आप हेड प्रेसिंग वाला कंडीशन पा सकते हैं।
Rabies को अगर आप hypomagnesemia से डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं तो hypomagnesemia में कभी भी आपको सलाइवेशन नहीं मिलेगा। साथ ही साथ hypomagnesemia में जो कार्डियक साउंड है वो काफ़ी तेज़ होता है और मसल मस्कुलर ट्विच मिलता है और सीजर एपिसोड्स आते हैं। Rabies के केसेस में हमेशा आपको टर्मिनल स्टेज में जब एनिमल मरने वाला होगा तब सीजर आएंगे और hypomagnesemia में आपको बेलोइंग भी नहीं मिलेगी, जबकि हाइपर एक्साइटमेंट मिलेगा। तो ये डिफरेंशियल है। तो अगर किसी एनिमल को आपने rabies सस्पेक्ट कर लिया है तो उसे आइसोलेट कर दें और उसके आसपास ओनर को ना जाने दें, उसको दूर से चारा पानी ऑफर करें। जनरली जो रैबिड एनिमल होता है उसका within ten days of symptom appearance के डेथ हो जाता है, वो कोलैप्स हो जाता है। तो कैटल्स में कभी-कभी ये टाइम पीरियड बड़ा भी हो सकता है, चौदह पंद्रह दिन तक भी जा सकता है, लेकिन डॉग्स में सिर्फ दस दिन के अंदर उस डॉग की मौत हो ही जाती है सिम्टम आने के बाद। तो मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।